अगर आपके शरीर में सुस्ती है, थकान है, आपके शरीर में कमजोरी है, आपकी मर्दाना ताकत कमज़ोर हो चुकी है, आप ज़्यादा देर तक संभोग नहीं कर पाते, अपनी बीवी के साथ अच्छी तरीके से आप संभोग नहीं कर पाते, ज़्यादा हस्तमैथुन, ज़्यादा मास्टरबेशन करने की वजह से आपके शरीर में सुस्ती आ गई है, थकान आ गई है, कमजोरी आ गई है, आप थोड़ा सा काम करते ही ज़्यादा थक जाते हैं और बीबी के पास बिस्तर में जाते ही डिस्चार्ज हो जाते हैं, या आपने बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अपने वीर्य का नाश किया है ज़्यादा संभोग करने की वजह से आपके शरीर में कमजोरी आ गई है, थकान आ गई है, आपके शरीर में सुस्ती रहती है, आप हमेशा थके रहते हैं, आपके पूरे बदन में दर्द रहता है, तो आप इस औषधि का, इस घरेलू नुस्खे का अगर आप सही तरीके से उपयोग कर लेते हैं तो आपके शरीर की ताकत बढ़ेगी, आपकी थकान कमजोरी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपकी संभोग करने की टाइमिंग बढ़ जाएगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा देर तक संभोग कर पाएंगे और अपनी पार्टनर को संतुष्ट कर पाएंगे। Welcome दोस्तों, आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। नामर्दी नपुंसकता की आयुर्वेदिक औषधि। आपके शरीर में दुबला पतलापन है, आपका शरीर बिल्कुल कमज़ोर हो चुका है, तो यह औषधि, यह नुस्खा आपके लिए है। आप इस नुस्खे का उपयोग करके अपनी खोई हुई शरीर की ताकत और खोई हुई मर्दाना ताकत को वापस पा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस अद्भुत नुस्खे के बारे में जानें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ध्यान से देख लो और पहचान लो, यह इलायची है और बादाम। इलायची और बादाम का उपयोग करके आप अपनी मर्दाना ताकत को बढ़ा सकते हैं, अपनी शरीर की ताकत को बढ़ा सकते हैं, अपनी खोई हुई मर्दाना ताकत को वापस पा सकते हैं, अपनी खोई हुई शरीर की ताकत को वापस पा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है बादाम। बादाम आपको लेना है 200 ग्राम की मात्रा में बादाम और 200 ग्राम की मात्रा में आपको लेनी है इलायची। बादाम और इलायची दोनों ले लेनी है और इसे आपको अच्छे तरीके से पत्थर की लंगरी में, पत्थर की लंगरी लें और उसमें आपको बादाम और इस अद्भुत इलायची को दोनों अच्छी तरीके से मिक्स करके कूट लें। पहले आपको इसे अच्छी तरीके से कूटना है। कूटने के बाद आपको इसे किसी कांच के जार में भरकर रख दें और प्रतिदिन आपको लेना है दूध। आप एक ग्लास की मात्रा में दूध लें और इस एक ग्लास की मात्रा में दूध में आपको उसमें एक चम्मच की मात्रा में इस इलायची का चूर्ण और एक चम्मच की मात्रा में आपको इस बादाम का चूर्ण, दोनों आपको मिक्स करके दो चम्मच की मात्रा में उसमें डालना है। और आपको उसमें देसी खांड, अगर आपको देसी खांड मिल जाए तो और भी अच्छी बात है, वरना आप इसमें छोटा सा गुड़ का टुकड़ा कूट कर मिलाएं और आपको इसमें एक छोटी सी आपको सौंठ, छोटी सी सौंठ कूट कर इसमें मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद आपको इस दूध को अच्छी तरीके से उबालना है। उबालने के बाद आपको इसे शाम को सोते समय बीबी के साथ बिस्तर में जाते समय इसका सेवन कर लें। उसके बाद आप 10 दिनों तक लगातार सुबह शाम दोनों टाइम इसका सेवन करें। यह आपके शरीर की खोई हुई ताकत, आपकी मर्दाना ताकत बिल्कुल ख़त्म कर देगा, आपके शरीर की ताकत को बढ़ाएगा, आपकी मर्दाना ताकत को बढ़ाएगा। यह आपके शरीर में आई हुई सुस्ती, आई हुई थकान हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करके आपको ताकतवर बनाने की सबसे फ़ायदेमंद आयुर्वेदिक औषधि है। यह आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही अच्छी तरीके से होने लगेगा इस अद्भुत नुस्खे का उपयोग करके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।